Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I really hope मेरे सारे फ्रेंड्स फैमिली बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। सो, आज है संडे और मॉर्निंग का टाइम है। अर्ली मॉर्निंग नहीं हो रहा है, थोड़ा सा लेट हो रहा है। आज संडे था तो मैं भी थोड़ा सा रिलैक्स होकर सो रही थी। आंखों में दर्द था क्योंकि कल रात में थोड़ा सा मैंने कुछ डीआईवाई का काम किया था, इस वजह से थोड़ा एडिटिंग की थी, तो उस वजह से और भी ज़्यादा आँख में दर्द हो रहा था। मैं आराम से उठी हूँ। उठ के पहले मैंने अपना गर्म पानी पिया है और अभी आ चुकी हूँ चाय बनाने के लिए। तो सुबह की पहली चाय है, तो पहले मैं जा रही थी सस्पेन में चाय बनाने के लिए, फिर मैंने देखा कि इसमें थोड़ा सा दूध रखा हुआ है, तो मैंने कहा चलो इसी में चाय बना लेती हूँ, संग संग बर्तन भी धुल जाएगा। सो सुबह की पहली चाय आप सब भी आके पी लीजिए। चाय बनाने के साथ साथ मैं फिर नाश्ते की भी तैयारी करने लगूँ क्योंकि आज मुझे ना बहुत सारा काम है। दो तीन दिन के कपड़े थे, मैंने सारे कपड़े को वॉश किया था तो और कुछ गर्मी के कपड़े मैंने निकाले भी थे पहनने के लिए, तो वो सारे कपड़े इतने इकट्ठे हैं ना, तो मुझे उनको भी आ, मतलब तय लगा के फोल्ड करके सब कुछ रखना है सही से। सो पहले मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ कि मैं ब्रेकफास्ट में हलवा बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने घी डाला है, सूजी सिंपल हलवा डाल बना रही हूँ। और जब अच्छे से भून लेंगे तो इसमें दूध ऐड कर दूँगी और चीनी ऐड कर दूँगी और हलवा बन जाएगा। ड्राई फ्रूट नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बाबू ड्राई फ्रूट नहीं खाता है, हस्बैंड तो खाते हैं बट बाबू ड्राई फ्रूट को उतना इंटरेस्ट नहीं, उसकी अपनी मर्जी है, मन करेगा तो खा लेगा, नहीं मन करेगा तो नहीं खाएगा।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
सो, यहाँ पे हस्बैंड के लिए भी नहीं निकाली हूँ, बाबू के लिए निकाल दी क्योंकि थोड़ा ठंडा होगा। और अभी मैं जा रही हूँ उसको उठाने के लिए, तो उसको उठा के ब्रश करवा के फ्रेशन अप करा के उसे उसके बाद मैं उसको ब्रेकफास्ट करवा दूँगी। बाबू का ऐसा ही रूटीन है कि जिसके उठने से पहले मैं सब कुछ
गुड मॉर्निंग बोलो। बोल दो अभी हम ठीक है। हाँ बा, बाबू ठीक है ना? तो बाबू का कल रात में नीडल निकल गया था।
चाय चाहिए, चाय
कल जब डॉक्टर चाय चाहिए बाबू के लिए। हलवा बन गया। उसे तो मम्मी को दांत काट लिया। तो बाबू को कल डॉक्टर से दिखाए, राहुल जी ले गए थे शाम में, तो लेके गए थे दिखाए तो सब कुछ नॉर्मल है। क्या बोला डॉक्टर? नॉर्मल बोला ना डॉक्टर, बोला सब कुछ नॉर्मल है। और पंखा का आवाज़ हो सकता है कि आ रहा होगा मेरे से ज़्यादा। गुड मॉर्निंग बोल दो छोटा जल्दी से, बोल दो गुड मॉर्निंग। तुम कभी नहीं बोलते हैं, सब लोग बोलते हैं बाबू गंदा बाबू है। ये ये रिशांक, ये रिशांक, ये रिशांक, ए हे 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 हे।
सो, इसके बाद मैं आ चुकी हूँ अपना काम करने के लिए। कपड़े देख सकते कितने सारे कपड़े इकट्ठे हैं वहाँ पे ट्रंक के ऊपर में हो रखे हैं। तो इन सारे कपड़ों को मैं फ़ोल्ड करूँगी, जो धोने के लिए धोने के लिए रखूँगी। और इसमें से कुछ कपड़ा था ना जो गर्मी के हिसाब से मैं निकाली थी पहनने के लिए। और ये कुछ कपड़े जो मैंने फ़ोल्ड नहीं किए वो सारे दो दिन के कपड़े ऐसे ही जमा हो रखे थे। दो दिन से मैं थोड़ी सी फ्री नहीं थी, इस वजह से नहीं कर पाई। तो देख देख के ना सर पे लग रहा था कि बहुत बड़ा बोझ है, तो मैंने कहा जब तक मैं इसको सही ना कर लूँ, और बेडरूम बेकार रहता है, मैंने कपड़े अगर इधर से उधर पड़े हैं ना तो देख देख के ना और गुस्सा आएगा, खुद पे भी गुस्सा आएगा कि ये मैंने कैसे करके रखा है। दो दिन से मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो मैं फटाफट इसको सारे कपड़े को अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके सारे को फोल्ड करके रख दूँगी। इसी तरीके से मैं अपना काम ना कर लेती हूँ। लेकिन पता है कभी कभी बहुत परेशान होती हूँ तो थोड़ा सा काम अगर स्टॉप करती हूँ ना तो नेक्स्ट डे के लिए मेरा काम ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरीके से ट्रंक के ऊपर मैं ना कवर है लेकिन कवर नहीं लगाती हूँ, थोड़ा सा ना प्रॉब्लम हो जाता है कवर लगाने पर, थोड़ा नीचे की तरफ आ जाता है, इस वजह से मैंने ये बेडशीट लगा दिया है। और यहाँ से मैं जितने भी बेफालतू के कपड़े, जो धुलने वाले कपड़े हैं, सारे को निकाल दिया, एक साथ धुल जाएंगे कपड़े। और इसमें कुछ पिलो रखे हुए हैं, वो सब मैं उस साइड में रख देती हूँ। और बाबू के कपड़े अलग तह लगाऊंगी, मैं अपने कपड़े अलग तह लगाऊंगी। और कपड़े समेट लो ना तो हाय लगता है कि कितनी लाइफ में ना चैन मिल गया है कि नहीं, आप मुझसे बताना। तो जब मैंने सारे कपड़े समेट लिए, उसके बाद मैंने बेड ठीक कर लिया, तो मुझे लगा कि मैंने दुनिया का सारा काम कर लिया, मुझे ऐसा ही फील हो रहा था। सो, बस ये सारे कपड़े को मैं फ़ोल्ड करने में लगी हुई हूँ। और इसके बाद पता है उसके बाद वीडियो क्या मैं शूट करती, इतना लाइट ही कट गया, बहुत ज़्यादा मुझे टेंशन हो गया लाइट क्यों कट गया, बहुत ज़्यादा <laughs> टेंशन हो गया था, लेकिन क्या कर सकते हैं। और यहाँ पे अम, मैंने सारे कपड़े को फोल्ड कर लिया था और इतना बारिश हुआ, इतना बार बार मैं मौसम ही देख रही थी, मुझे पता था कि लाइट ज़रूर कटेगा, नहीं कटने का लाइट ना सवाल ही नहीं उठता है। तो देख सकते हैं सारे कपड़े को मैं ना फोल्ड कर ले रही हूँ देख देख के कि कौन सा धुलने वाला है कौन सा नहीं धुलने वाला है, क्योंकि जो कपड़ा मैं पहनी हूँ उसमें मैं ऑब्वियसली परफ्यूम लगाती हूँ, जब भी बाहर जाती हूँ तो परफ्यूम यूज़ करती हूँ। तो मैं स्मेल भी कर रही थी कि परफ्यूम की तरह अगर स्मेल आएगा तो यानी कपड़ा धोने वाला है। और कुछ एक दो कपड़े ऐसे थे जो मुझे यूज़ नहीं करने थे तो मैं उसको अलग हटा दूँगी, क्योंकि जो कपड़े यूज़ नहीं करने हैं उसे बेफालतू हम अलमीरा में रख के और जगह क्यों भरा, इससे अच्छा है कि मैं अंदर रख दूँगी, या तो सो बेड के अंदर या तो ट्रंक के अंदर, तो आराम से रह जाएगा। और ये साड़ी कैसा लग रहा है आप लोग मुझसे बताना, थोड़ा ही समय दिखा पाई, किसी दिन अच्छे से दिखाऊंगी साड़ी। और ये सारे हैंगर, हाय हैंगर ही नहीं था मेरे पास, पता है पहले मेरे पास हैंगर ही नहीं था, मैं बड़ी परेशान रहती थी कि मेरे पास हैंगर नहीं है, और अब इतने हैंगर हो गए कि मैं हैंगर से परेशान हो गई हूँ। और यहाँ पे ना साड़ी निकाल रही हूँ, कुछ हैवी साड़ी है जो मैं नहीं पहन रही हूँ, वो अलमीरा में रखा हुआ है, तो अभी मैं सूट वूट ये सब रख दूँगी और वो सारे साड़ी को आ, मैं ऑर्गेनाइजेशन वाले में करके बैग में और उसको अंदर रख दूँगी क्योंकि अभी साड़ी नहीं पहन रही हूँ तो ऊपर में रहता है ना तो बहुत ज़्यादा मतलब अलमारी अलमीरा देख ही सकते हैं, मेरा कपड़ा भी है, बाबू का कपड़ा है। तो यहाँ पे देखिए क्या बरसात हो रहा है, मतलब आज इतना अच्छा मौसम हुआ कि मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छा मौसम हो रखा है। और अभी लगभग एक हफ्ते से यहाँ का मौसम ना बहुत अच्छा है, इतना अच्छा मतलब किसी भी टाइम बारिश हो जा रहा है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि बारिश <laughs> कब हो रहा है। सो यहाँ पे मेरे फ्लावर्स देख सकते हैं, अपने फ्लावर्स को देख के मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। और यहाँ पे मौसम ना बहुत बेकार था। इसके बाद क्या हुआ, बारिश होने लगा, थोड़ा थोड़ा बारिश मैं आपको दिखा रही हूँ, थोड़ा थोड़ा बारिश स्टार्ट हो गया था। और सबसे अच्छी बात क्या है ना, हमारे बालकनी में ऐसा नहीं है कि बारिश आने पे पूरा पानी पानी आ जाता है, ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ डस्ट आता है क्योंकि रोड पे ही घर है तो डस्ट तो आएगा ही। तो उसके बाद फिर से मैं काम में लग चुकी हूँ क्योंकि रुकने का मतलब नहीं बनता, सब कुछ मुझे ही समेटना है। तो इन सबको पहले मैं ट्रंक पे रख दी हूँ, लेकिन ट्रंक पर जो सामान रखा हुआ है ना वो ट्रंक पे नहीं रहेगा, सिर्फ एक जो आप देख रहे हैं ना डोलची टाइप का वो ही रहेगा, बाकी कुछ भी नहीं रहेगा, सब अपने अपने जगह पर रख दूँगी। लेकिन अभी मैं बेड को ना खाली कर रही थी क्योंकि ना मुझे समझ में नहीं आता सामान कैसे रखूँ, तो पहले मैं सबको वहाँ पर रख रही थी। और यहाँ पर साड़ी जितने भी मेरे साड़ी है ना, सारे साड़ी को ना मैं इस तरीके से रख लेती हूँ। ये देखिए सारे साड़ी को मैं रख ली हूँ और इसको मैं रख दूँगी बेड के अंदर, जिससे कि टेंशन फ्री हो जाऊँगी। पहले मैं उसमें रखी, मैंने कहा कि बाद में रखूँगी, फिर मैं सोची बाद में का मतलब होता है कि बाद में जो काम कर लो सो कर लो। तो अभी मैं नहाई भी नहीं हूँ, मैंने कहा नहीं आज मैं पहले पूरा काम करूँगी। और रूम में थोड़ा सा जाला भी लगा हुआ था, तो जैसे बेडरूम में जाला लगना ना अच्छा नहीं होता है। और मुझे ये फ्लावर सब देख रहे हैं, ये फ्लावर से भी मुझे सारे वॉश करने हैं। तो पहले तो सारे बेड मतलब पूरा जितना ही बेड पे सामान है सबको मैं नीचे हटा दूँगी, बाद में देखूँगी क्या रखना है, क्या हटाने वाला है, क्या कहाँ रखने वाला है, वो बाद में देखूँगी। तो पहले मैं यहाँ सोची कि चलो पहले ना बेड ठीक कर लेती हूँ। पहले बेड ठीक करने गई तो फिर याद आया कि मैंने जाला नहीं क्लीन किया, तो फिर मैं जाला रूम का क्लीन किया। और रूम का जाला रहता तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता रूम में, और वाइट कलर का है ना तो जाला बहुत जल्दी पता चलने लगता है। वैसे भी घर में जाला नहीं रहना चाहिए, अच्छा नहीं होता है जाला रहना। सो यहाँ पे और ये डी आई ये डी आई वी मैंने बनाया है फ़ोटो, मतलब कि थर्मोकॉल पे मैंने बनाया है। आप बताना कि कैसा लग रहा है ये डी आई वी मेरा। सो, ये मैंने अपना और अपने हस्बैंड का फ़ोटो लगाया है इस पर। सो, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने सारा जाला जितना भी है ना सबको मैं क्लीन कर लूँगी, तो कम से कम टेंशन फ्री हो जाऊँगी। मैंने सारा घर का काम ना एक दिन ही करती हूँ, एक दिन किचन कर लिया, एक दिन हॉल कर ली, एक दिन बालकनी कर ली, एक दिन बाथरूम में कर लिया, एक दिन बाहर स्पेस कर ली, एक दिन बेडरूम में कर ली। तो इस तरीके से मैं क्लीनिंग का काम करती हूँ। अगर पूरे आ, मतलब एक दिन में ही अगर पूरा काम करने लगूँ ना तो नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि घर में बहुत सारा काम होता है, खाना बनाना, बच्चे संभालना, बाबू को नहलाना। अभी तो बाबू स्कूल नहीं जा रहा है, बट मंडे से वो फिर से स्कूल जाने लगेगा। डॉक्टर ने कहा स्कूल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी सब सही है, रिपोर्ट्स भी उसके नॉर्मल आए, तो टेंशन थोड़ी सी फ्री है, क्योंकि बच्चे सही रहते हैं ना तो ठीक है चलो स्कूल जाएंगे। फिर अगर वो स्कूल उसको भेजती, डॉक्टर मना करता है नहीं भेजने के लिए, अगर भेजती ना तो मन में एक रहता है, इसलिए मैंने डॉक्टर से कंफर्म कर लिया स्कूल जा सकता है या नहीं, उसने कहा कि नहीं जा सकता, कोई इशू नहीं है। तो जाला साफ़ करने के बाद यहाँ आ चुकी हूँ बेडशीट ठीक करने।
और जो भी कपड़े हो गए थे ना वो सारे कपड़े को मशीन में दे दूँगी, मशीन में कपड़े को धुल लूँगी। लेकिन पता है लिक्विड ही नहीं था, मैं अभी देखने आई तो लिक्विड नहीं था, पाउडर वाला डिटर्जेंट था। तो मैं सोची कि चलो उसी से धो लेती हूँ क्योंकि कितना वेट करूँगी। और अभी हस्बैंड breakfast करके चले गए हैं तो उनको आने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो मैं उनका कितना देर वेट करती। और मेरे काम है जो मतलब मैं चाहती हूँ काम कर रही हूँ तो लगातार मैं काम करके अपना टेंशन फ्री हो जाऊँ। तो यहाँ पर मशीन में मैंने सारे कपड़े लगा दिए, सारे नहीं मतलब जितने पहले डेली यूज़ वाले वो लगाया है, और जो बेडशीट्स है धोने के लिए वो लास्ट में लगाऊंगी क्योंकि बेडशीट मैं अलग धोती हूँ और बाकी डेली यूज़ वाले कपड़े अलग धोती हूँ। तो ये मैंने लगा दिया और यहाँ पे कपड़े धुल जाएंगे। और साइड से ना थोड़ा सा ना पाइप के साइड से ना पानी थोड़ा सा ना लीक होता है तो पानी पानी हो जाता है, तो इस वजह से मैंने एक बाल्टी लगा देती हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। बालकनी में थोड़ी देर पहले मैं आपको दिखाई थी ना मौसम का हाल, तो मौसम का हाल ने बालकनी का हाल बेकार कर दिया है। पर अभी मैं बहुत ज़्यादा बालकनी क्लीन नहीं करूँगी क्योंकि मुझे अभी थोड़ा सा काम है, मैं भी नहाई नहीं हूँ, मैं भी breakfast भी नहीं की हूँ, पता है आप सबको breakfast तक भी नहीं की हूँ मैं अभी। तो मैंने कहा कि नहीं पहले मैं नहा लूँगी उसके बाद कोई काम करूँगी। तो यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ ये फ्लावर्स को ना क्लीन करने के लिए, बहुत गंदे हो रखे थे सारे फ्लावर्स। और मैं आजकल डी आई वाई बना रही हूँ बहुत कुछ, तो उसमें फ्लावर्स की ज़रूरत होती है, तो कुछ फ्लावर्स मैंने निकाला है और कुछ तो ऊपर में ही रहता है, तो उन सभी पर डस्ट बैठा हुआ था बहुत दिन से। और मैं यहाँ पे धूप में रख दी हूँ सूखने के लिए, सब सूख जाएंगे उसके बाद शाम में उठा लूँगी। अगर सूख जाए सूख ही जाएंगे, नहीं सूखेंगे तो हवा में सूख जाएगा। और इसके बाद अभी चलिए अभी खिड़की के पास ना थोड़ा सा मतलब वही जो हवा आया ना पूरा डस्ट, देखिए कैसा डस्ट हो गया। तो मैं इसमें झाड़ू नहीं लगाई, मैं इसमें इसी तरीके से सोची कि चलो क्लीनिंग कर देती हूँ थोड़ा सा, जिससे कि सही रहेगा। तो बस इसको धो दूँगी और बस काम हो जाएगा। बाबू का हाथ देख सकते हैं बहुत ज़्यादा परेशान करता है, कोई भी काम करो ना तो पहले मैं इस साइड का धो ली, उसके बाद फिर कैमरा को उस साइड लगा के फिर उस साइड का धो ली। तो I hope कि आपको मेरा आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा ही पसंद आया हो तो प्लीज़ अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा।
सो, अब मैं इसके बाद बहुत थक गई थी और कोई भी ब्लॉग शूट करने की हिम्मत में नहीं थी और मुझे नहाना भी था, मैंने कुछ खाया भी नहीं था, तो अभी मैं नहाऊंगी और मिलूंगी आप लोग से नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा।